जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ashutosh Pandey all rounder classes में। इसके पहले के वीडियोज में आपने महाजनपद को पढ़ा था और अब हम शुरू करने वाले हैं मगध पे जो सात राजवंशों ने शासन किया था उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सात राजवंशों में आज हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे हर्यक वंश के बारे में। लेकिन सात राजवंशों की एक ट्रिक है, उसको याद करने में आसानी होगी, उसको थोड़ा देख लेते हैं। तो हर्यक वंश के मतलब सात राजवंशों का जो ट्रिक है उसको पढ़ते हैं। वो ट्रिक है हसीन मसुकसा, हसीन मसुकसा, हसीन मसुकसा। देखिए हसीन मसुकसा यानी ह से हर्यक वंश, स से शिशुनाग वंश, न से नंद वंश, म से मौर्य वंश, स से शुंग वंश, क से कण्व वंश और सा से सातवाहन वंश। तो ये सात राजवंशों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। आज हम लोग शुरू करते हैं देर नहीं करते हुए सीधे हर्यक वंश के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं हर्यक वंश के बारे में। देखिए इस वंश के संस्थापक बिंबिसार थे और यह पहले ऐतिहासिक राज, यह पहला ऐतिहासिक राजवंश था और तथा इसके संस्थापक बिंबिसार पहले ऐतिहासिक शासक थे। अब देखते हैं कि बिंबिसार ने विवाह के माध्यम से दहेज के रूप में लिए गए क्षेत्रों से, क्षेत्र से अपने साम्राज्य का विस्तार किया। बिंबिसार ने विवाह के माध्यम से दहेज के रूप में जो क्षेत्रों को लिया था उससे अपने साम्राज्य का विस्तार किया और जैन साहित्य में इसे श्रोणिक कहा गया है। जैन साहित्य में उसे श्रोणिक कहा गया। हमने वही लिख लिख के लाया है जो एग्जाम में आने के चांसेस रहते हैं। और उसने तीन विवाह किए, बिंबिसार ने तीन विवाह किए। कोसल राज की पुत्री व प्रसेनजीत की बहन महाकोसल थी और इस विवाह से कोसल के साथ उसकी शत्रुता समाप्त हो गई। बिंबिसार की शत्रुता इसी विवाह के साथ समाप्त हो गई और उसकी दूसरी पत्नी वैशाली के लिच्छवी राजकुमारी चेलन्ना थी, जिसने अजात शत्रु को जन्म दिया। उसकी दूसरी पत्नी जो थी वैशाली की लिच्छवी राजकुमारी चेलन्ना थी, जिसने अजात शत्रु को जन्म दिया। और तीसरी रानी जो थी वो पंजाब के मद्र कुल के प्रधान की पुत्री क्षेमा थी। तीसरी रानी पंजाब के मद्र कुल की पुत्री, प्रधान की पुत्री जो थी वो क्षेमा थी। चलिए अब देखते हैं कि मगध की, मगध की पहली राजधानी राजगीर थी, अतः उस समय उसे गिरिब्रज भी कहते थे। मगध की राजगीर जो राजधानी थी उसे गिरिब्रज भी कहते थे। इन सबको, सब टॉपिक्स को आप लोग याद करते रहिएगा। फिर देखते हैं मगध की वास्तविक शत्रुता अवंती से थी, जिसके राजा चंड प्रद्योत का बिंबिसार से युद्ध हुआ, लेकिन दोनों बाद में मित्र हो गए। मित्र कैसे हो गए तो देखते हैं। इसके समय अवंती राजा चंड प्रद्योत को असाध्य रोग हो गया था। अवंती के जो राजा चंड प्रद्योत थे उन्हें एक असाध्य रोग हो गया था, अतः इन्हें ठीक करने के लिए बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को भेजा और जीवक के इलाज से चंड प्रद्योत स्वस्थ हो गए और उन्होंने अवंती को मगध के अधीन कर लिया। यानी चंड प्रद्योत मतलब चंड प्रद्योत ने अवंती को मगध के अधीन कर लिया। फिर देखते हैं बिंबिसार ने अंग देश के शासक ब्रह्मदत्त को पराजित कर उसे अपने राज्य में मिला लिया। बिंबिसार ने अंग देश के जो शासक थे ब्रह्मदत्त, उन्हें पराजित करके अपने राज्य में मिला लिया। और बिंबिसार छोटे राज्यों को युद्ध करके जीत लेता था और इसने वैशाली पर भी आक्रमण किया, किंतु सफल नहीं हो सका। वैशाली पर बिंबिसार का आक्रमण सफल नहीं हुआ। अब देखते हैं इसकी हत्या इसी के पुत्र अजातशत्रु ने कर दी। बिंबिसार के पुत्र ने अजातशत्रु ने इसकी हत्या कर दी। और देखिए बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बिंबिसार ने लगभग 544 से चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक शासन किया। तो देखिए वीडियो को बड़ा बड़ा नहीं किए हैं, लेकिन इसमें पूरा समझ में आ जाएगा और बड़ा करेंगे तो इस वीडियो को दो तीन बार देख लेंगे तो पूरा याद हो जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।